Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे ज्ञानवापी केस और वहां मिले शिवलिंग और वजूखाने के सर्वे की मांग के बारे में। वाराणसी की ज्ञानवापी मस्जिद मामले में हिंदू पक्ष ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की है। इस याचिका में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल से अपील की गई है कि वे परिसर में मिले शिवलिंग का सर्वे करें ताकि उसकी वास्तविकता का पता लगाया जा सके। याचिका में कहा गया है कि सर्वे करने के लिए शिवलिंग के आसपास की आर्टिफिशियल या मॉडर्न दीवार और फ्लोर को हटाया जाए। बिना शिवलिंग को नुकसान पहुंचाए सील किए गए पूरे इलाके का वैज्ञानिक सर्वे किया जाए। इससे पहले 19 मई 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने ज्ञानवापी के सर्वे पर रोक लगा दी थी। हिंदू पक्ष के वकील ने याचिका में ज्ञानवापी परिसर में सीलबंद वजूखाना का सर्वे कराने की मांग करने की बात कही थी। उन्होंने दावा किया है कि सीलबंद तहखाने में हिंदू मंदिर के सबूत और कलाकृतियां मौजूद हैं। अब हम बात करेंगे ASI सर्वे की रिपोर्ट जो सार्वजनिक हुई है उसके बारे में। ज्ञानवापी की ASI सर्वे की रिपोर्ट 25 जनवरी को देर रात सार्वजनिक हुई थी। इस रिपोर्ट के अनुसार परिसर के अंदर भगवान विष्णु, गणेश और शिवलिंग की मूर्ति मिली है। पूरे परिसर को मंदिर के स्ट्रक्चर पर खड़ा बताते हुए 34 साक्ष्य का जिक्र किया गया है। मस्जिद परिसर के अंदर महामुक्ति मंडप नाम का एक शिलापट भी मिला है। ASI ने रिपोर्ट में लिखा है कि ज्ञानवापी में एक बड़ा हिंदू मंदिर मौजूद था। 17वीं शताब्दी में जब औरंगजेब का शासन था उस वक्त ज्ञानवापी स्ट्रक्चर को तोड़ा गया, कुछ हिस्सों को मॉडिफाई किया गया, मूल रूप से प्लास्टर और चूने से छुपाया गया। आठ सौ उनचालीस पेज की रिपोर्ट में ASI ने परिसर के प्रमुख स्थानों का जिक्र किया है। इसमें चार भाषाओं में लिखावट है और शिव के तीन नाम मिले हैं। ज्ञानवापी की दीवारों, शिलापटों पर चार भाषाओं का जिक्र मिला है। इसमें देवनागरी, कन्नड़, तेलुगु और ग्रंथ भाषाएं हैं। इसके अलावा भगवान शिव के तीन नाम भी मिले हैं। ये जनार्दन, रुद्र और ओमेश्वर हैं। सारे पिलर पहले मंदिर के थे जिन्हें मॉडिफाई करके दोबारा इस्तेमाल किया गया है। इसके अतिरिक्त परिसर में मौजूद स्ट्रक्चर में सजाए गए मेहराबों के निचले सिरों पर उकेरी गई जानवरों की आकृतियां विकृत कर दी गई थी। गुंबद के अंदरूनी हिस्से को ज्यामितीय डिजाइन में सजाया गया है। मंदिर के केंद्रीय कक्ष का मुख्य प्रवेश द्वार पश्चिम में था। इस द्वार को जानवरों और पक्षियों की नक्काशी और एक सजावटी तोरण से सजाया गया है। ASI की रिपोर्ट में जो आकृतियां मिली हैं उसमें कुछ तस्वीरें भी हैं।
पहली तस्वीर में दिखाई दे रहा है कि विष्णु की यह आकृति सैंडस्टोन से बनी है। ऊंचाई इसकी 27 सेंटीमीटर, चौड़ाई 17 सेंटीमीटर और मोटाई लगभग 15 सेंटीमीटर है। चार हाथ है इसके, इसमें एक में गदा, चक्र और शंख धारण किए गए हैं। ये अच्छी कंडीशन में है। दूसरी तस्वीर गणेश की मूर्ति की है जो कि टेराकोटा से बनी है। इसमें पद्मासन में बैठे हैं। ऊंचाई 8.5 सेंटीमीटर, चौड़ाई 3.5 सेंटीमीटर और मोटाई 2 सेंटीमीटर है। ये भी अच्छी कंडीशन में मिली है। तीसरी तस्वीर में ये किसी हाथ की आकृति है जो कि कोहनी से मुड़ा हुआ है। हथेली इसमें मुड़ी हुई है जैसे कुछ पकड़ा हुआ हो। इसकी लंबाई 8.5 सेंटीमीटर और चौड़ाई 2.5 सेंटीमीटर है। चौथी तस्वीर में शिवलिंग की यह आकृति सैंडस्टोन से बनी है। पत्थर पर ही सांप को उकेरा गया है। इसकी ऊंचाई 21 सेंटीमीटर और चौड़ाई 6 सेंटीमीटर है। इसकी परिधि 14 सेंटीमीटर है। इसके अतिरिक्त पश्चिमी दीवार को मंदिर का हिस्सा बताया गया है। कन्नारथा, प्रतिरथा और नागर शैली में बनी पश्चिमी दीवार के अध्ययन से पता चलता है कि यह एक हिंदू मंदिर का हिस्सा है। ये दीवार 5000 साल पहले नागर शैली में बनी है। दीवार के नीचे 1000 साल पुराने अवशेष मिले हैं। यही नहीं, परिसर में एक शिलालेख का टूटा हुआ हिस्सा मिला है, जिसका पत्थर, जिसका मूल पत्थर ASI म्यूजियम में है। ये शिलालेख 1966 का है। इस पर महामुक्ति मंडप लिखा हुआ है। औरंगजेब के शासनकाल के दौरान स्थल का मूल तत्व क्षतिग्रस्त किया गया है। इसके अतिरिक्त खंभे पर दीप स्थल और घंटियों की आकृतियां हैं। रिपोर्ट में ASI ने बताया है कि परिसर के सारे खंभे सोलह यानी कि सत्रहवीं सदी से पहले के हैं। ये मंदिर के प्रतीत होते हैं और इनमें हिंदुओं के प्रतीक चिन्ह बने हुए हैं। ज्ञानवापी की पश्चिमी दीवार पुराने मंदिर के पत्थरों से बनी है। इस दीवार से जुड़े केंद्रीय कक्ष में बदलाव नहीं हुआ है, यानी ये अपरिवर्तित है, जबकि बाहर के दो कक्षों को मॉडिफाई किया गया है। ज्ञानवापी चबूतरे के पूर्वी भाग में तहखाने को बनाते समय पुराने स्ट्रक्चर के खंभों का इस्तेमाल किया गया है। एक खंभा ऐसा मिला है जिसे घंटियों से सजाया गया है। इसमें चारों तरफ दीपक रखने की जगह बनी हुई है। अब हम बात करेंगे इस पूरे विषय पर हिंदू पक्ष का क्या कहना है। ASI ने कहा है कि ज्ञानवापी के तहखाना एस वन में दो मीटर चौड़ा कुआं है, इसे कवर किया गया है। मंदिर में एक बड़ा केंद्रीय कक्ष और उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम में कक्ष था। उत्तर की ओर तीन कक्ष के अवशेष हैं। दक्षिण और पश्चिम में कक्ष अभी मौजूद है, लेकिन पूर्व में कक्ष के अवशेष और इसके आगे के विस्तार का भौतिक रूप से पता नहीं लगाया जा सका है। इसे लेकर हिंदू पक्ष के अधिवक्ता ने बताया है कि सर्वे रिपोर्ट से साफ हो गया है कि आदि विश्वेश्वर का मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई गई है। अयोध्या की तरह बनारस में भी मंदिर को तोड़कर उसके पिलर और अवशेष पर मस्जिद बनी हुई है। इसी पर मुस्लिम पक्ष का कहना है कि ASI सर्वे रिपोर्ट पर अंजुमन इंतजामिया कमेटी ने सवाल खड़े किए हैं। इंतजामिया कमेटी के संयुक्त सचिव ने कहा है कि ये रिपोर्ट है, फैसला नहीं है। आठ पन्ने की रिपोर्ट के अध्ययन में भी समय लगेगा, एक्सपर्ट से राय ली जाएगी और फिर आगे विचार किया जाएगा। उन्होंने ये भी दावा किया है कि मस्जिद 804 से 42 हिजरी के समय जौनपुर के एक रईस मुसलमान ने बनवाया था। अकबर बादशाह से करीब 150 साल पहले से मुसलमान यहाँ पर नमाज पढ़ रहे हैं। उल्लेखनीय है कि 24 जुलाई 2023 को ज्ञानवापी में ASI की टीम उतरी थी। ज्ञानवापी परिसर में ASI सर्वे की याचिका पर 23 जुलाई 2023 को आदेश दिया गया था। हिंदू और मुस्लिम पक्ष की मौजूदगी में अदालत ने रडार तकनीक ASI से सर्वे कराने का आवेदन मंजूर किया था। साथ ही ASI के निदेशक को सर्वे कराने के लिए आदेश दिया था। अदालत ने यह भी कहा था कि किसी तरह की क्षति पहुंचाए बगैर वैज्ञानिक तरीके से सर्वे कराया जाए। 24 जुलाई को ASI टीम ने सील वजू खाने को छोड़कर संपूर्ण परिसर के सर्वे शुरू कर दिए थे और लगभग चौरासी दिन चले सर्वे के बाद सीलबंद रिपोर्ट अदालत में दाखिल की गई। इससे पहले मामला हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट गया। 24 जुलाई का सर्वे स्थगित होकर दोबारा 4 अगस्त 2023 से शुरू हुआ, जो 2 नवंबर तक पूरा हो गया। 18 दिसंबर 2023 को सर्वे रिपोर्ट अदालत में दाखिल की गई थी। इसके बाद से ही हिंदू पक्ष रिपोर्ट सार्वजनिक करने की मांग कर रहा था। अगर इस रिपोर्ट की बात करें तो ये 36 दिनों में तीन हिस्सों में तैयार हुई है। पहली कॉपी उत्तरी हिस्से में दिखने वाली आकृतियों की है, जिसमें स्थलीय बनावट, काल और समय आदि का डिटेल है। दूसरी कॉपी में जमीन के अंदर की जीपीआर सर्वे की डिटेल को शामिल किया गया है। इसमें तरंगों के जरिए ग्राफ बनाए गए हैं, उनके नीचे मौजूद अवशेषों का एक्सरे किया गया है, उनकी रिपोर्ट डिजिटल और ग्राफिक्स में तैयार की गई है। तीसरी कॉपी में वीडियो फोटोग्राफी को स्थान के साथ मार्क किया गया है। ज्ञानवापी में तीन स्तर पर तैयार रिपोर्ट को दिनों के अनुसार पीपीटी स्लाइड में तैयार किया गया है और उस दिन की प्रगति को अलग से उल्लेखित किया गया है। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.